कितना जानते हैं आप अपने शरीर के बारे में? थोड़ा, बहुत या बिल्कुल भी नहीं? क्यों सो जाता है आपका पैर, और अगर ये सो गया है तो उठेगा कब? क्यों लगते हैं नींद में झटके, और क्यों हो जाते हैं बेवजह रोंगटे खड़े? समय आ गया है कि आप और आपका शरीर एक दूसरे को और गहराई से जानें। जब हमारी आंखें फड़कने लगती हैं तो हम अक्सर सोचते हैं क्या होने वाला है, अच्छा या कुछ बहुत बुरा। अगर आपकी आंख फड़कना शुरू कर दे तो इसके मूलतः दो कारण होते हैं, या तो आप बहुत तनाव से गुजर रहे हैं या आप सही से सो नहीं पा रहे हैं। और अगर दोनों में से कुछ भी नहीं तो आपने बहुत चाय पी ली है या बहुत ज़्यादा मीठा खा लिया है। दोस्तों, आंख का फड़कना हानिकारक नहीं होता, ये मांसपेशियों की थकान और दिमाग की उत्तेजना के कारण होता है। तो दोस्तों, अब कभी जब आपकी आंख फड़के तो ज़रूर सोचिएगा कौन सा रीज़न आपके ऊपर फिट बैठता है, और हाँ, कुछ अच्छा या बुरा नहीं होने वाला। हम सब बहुत अच्छे से जानते हैं कि ठंड लगने पर क्या होता है। दांतों का किटकिटाना और शरीर के कांपने का एहसास तो आप सबने किया ही होगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके शरीर की सारी मांसपेशियां बहुत तेज़ी से हिलने लग जाती हैं ताकि घर्षण के कारण गर्मी पैदा हो सके। जिस तरह आप अपने हाथों को एक दूसरे से घिसकर गर्म कर लेते हैं, उसी प्रकार आपका शरीर भी खुद को गर्म कर रहा होता है। शरीर का मूल तापमान छत्तीस पॉइंट छह डिग्री सेल्सियस होता है और आपका दिमाग कंडक्टर की तरह काम करता है। अगर यह आपका शरीर इससे ज़्यादा गर्म हुआ तो यह आपके शरीर को पसीने निकलने का सिग्नल देगा, और अगर इससे ठंडा हुआ तो आप सब समझ ही गए होंगे, यह आपके शरीर को कांपने का सिग्नल देगा। दोस्तों, काफ़ी अलग एहसास होता है जब आप कुर्सी से उठें और आपका पैर काम ना करे या सो जाए। घबराइए मत, हम सभी जानते हैं कि वो जल्दी उठ जाएगा। हालांकि उठने से पहले आपका इस पर कोई कंट्रोल नहीं होगा और काफ़ी अनकंफर्टेबल फील भी होगा। पर क्या आपका पैर सच में सो गया है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आप गलत पोजीशन में बैठे होते हैं, जिससे आपके पैर में जितना खून जाना चाहिए उतना नहीं जाता। इस तरह से सिर्फ दस मिनट बैठने से भी आपका पैर सो जाता है और इसके बाद होने वाली झंझनाहट उस खून के पैर में जाने से होती है जिसे आपने गलत तरीके से बैठकर रोक दिया था। दोस्तों, क्या कभी आपने नोटिस किया है कि आपको नींद नहीं आ रही होती और उबासी आ जाती है? मूलतः उबासी आने की दो सामान्य वजह होती हैं, या तो आपको बहुत नींद आ रही है या आप बोर हो गए हैं। उबासी का मतलब असली में होता है अपने मुंह को पूरा खोलना और जितना ज़्यादा हो सके उतनी सांस भरना। इससे ज़्यादा से ज़्यादा खून दिमाग में जाने लगता है और न्यूरॉन फ्लूइड आपके शरीर में जाने लगता है।
सरप्राइजिंगली ये आपके शरीर का एक बहुत अनोखा तरीका है बोरियत को ख़त्म करने का और काम को और भी अच्छे तरीके से करने का। जब भी आप बोर हो रहे होते हैं या चिंतित होते हैं तो अक्सर आपको उबासी आ ही जाती है। आप सभी जानते हैं इंसान एक सामाजिक जीव है और हमारे शरीर को कुछ इस तरह बनाया गया है कि हमारी स्लीपिंग साइकिल सभी के साथ मैच करे, और यही कारण है कि जब आप भीड़ में उबासी लेते हैं तो ये देखकर बाकी लोगों का दिमाग भी उन्हें नींद का एहसास दिलाता है और सबको उबासी आने लगती है। है ना ये मज़ेदार फैक्ट? दोस्तों, कई बार आपने अनुभव किया होगा कि सोते सोते आप झटके से उठ जाते हैं और आपको एहसास होता है कि आप गिर रहे थे। ऐसा क्यों होता है? पता चला है कि जैसे ही आप सोते हैं उस वक्त आपकी सारी मांसपेशियां रिलैक्स हो जाती हैं और आपका दिमाग ये समझने लगता है कि आप गिर रहे हैं और आपको झटके से उठा देता है। जनरली अगर आपकी सारी मसल्स रिलैक्स हो जाएंगी तो आप गिर जाएंगे और आपका दिमाग पूरे शरीर में हज़ारों सिग्नल्स भेजता है ताकि आपकी मसल्स काम करने लगें, और इन तेज़ी से आए हज़ारों सिग्नल्स की वजह से ही आपको शरीर में एकदम से झटके लगते हैं। इसे साइंस की भाषा में हिप्निक जर्क्स कहा जाता है। दोस्तों, उंगलियां चटकाने की आदत आपने कईयों में देखी होगी या शायद आप भी ऐसा करते हो, पर यह आवाज़ आती कहाँ से है या किस वजह से आती है? आपने अक्सर सुना होगा लोग इसे हड्डी या उंगलियां चटकाना कहते हैं, तो क्या इसका मतलब सच में हड्डी चटक रही होती है? नहीं, और नहीं तो ये आवाज़ आती कहाँ से है? दरअसल हमारी हड्डियों के जॉइंट्स में खुद ब खुद एयर बबल्स बन जाते हैं और जब हम जॉइंट्स पर प्रेशर डालते हैं तो ये बबल्स फूट जाते हैं जिनसे आवाज़ आती है। और यही कारण है कि आवाज़ सिर्फ उंगलियों के चटकाने से नहीं, किसी भी जॉइंट से आ जाती है। क्यों आती हैं पेट से आवाज़ें? पेट की गैस या पेट का गुड़गुड़ाना, आप इसे कुछ भी कह सकते हैं, पर यह तो तय है कि आवाज़ इतनी अच्छी नहीं होती और आप सोचते होंगे कि आवाज़ें आती क्यों हैं। दरअसल आपका दिमाग आपको बता रहा होता है कि आपने खाना नहीं खाया है। ये सुनने में काफ़ी अजीब लग सकता है कि खाना ना खाने की वजह से दिमाग बताए और पेट आवाज़ें करे। एक समय के बाद आपका दिमाग आपके पेट को सिग्नल देता है कि कुछ खाया जाए और कुछ एनर्जी ले ली जाए। उस समय आपके पेट में सिवाय गैस के कुछ होता ही नहीं है और पेट गैस को निगलने की ही कोशिश करने लग जाता है। इस वजह से आवाज़ें आने लग जाती हैं। तो अब कभी आपको ऐसी आवाज़ें आएँ तो ज़रूर कुछ खा लें। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिए। ऐसे ही।